हेलो, गुड मॉर्णिंग मैं गियर इस्टुडेंट कैसे हो आप क्लास सेकेंड की मैथमेटिक्स आपकी चल रही है स्टुडेंट्स तो बच्चो इस मैथ की बुक के अंदर आपका चेप्टर चलना है फर्स्ट रिवीजन ओकी, तो हम निकाल लेते हैं यह है आपका चेप्टर, फर्स्ट रिवीजन तो बच्चो मैंने आपको बताया था कि इस रिवीजन जो चेप्टर है इसके अंदर आपको क्या-क्या करना है ओकी, तो मैं आपको याद दला देता हूँ है ना, तो कल की जो हम वर्क था उसमें मैंने आपको दी थी, यह वर्क शीट है ना सबसे पहला, फर्स्ट डे मैंने आपको दिया था बच्चो यह वर्क शीट तक के लिए थी, तो बच्चो आज के लिए क्या है आज हम बच्चो बात करेंगे आगे 51 से लेकरके और 100 तक के नमबर आपको लिखने है ओकी, तो देख लेते हैं कैसे लिखने है बच्चो, आप अपने नोड़ बुक निकालोगी ओकी, उस नोड़ बुक के अंदर स्केल से पहले तो यहाँ पर लिख लोगी क्या लिखना है बच्चो नमबर नमबर पॉर्म 51 तो 100 ओकी, 51 से लेकरके 100 तक के नमबर आपको लिखने है बच्चो, तो इस पीच को दो बागवा हम अट लेंगे ऐसे करकी ऐसे करके, ओकी स्थेंग, तो देखो तो यहाँ पर क्या लिखेंगे बच्चो, 51 इसके सामने ऐसे लगाएंगे, यह क्या लिखा हुआ, 51 तो यह लिखेंगे, एक लाइन छोड़ेंगे, जिससे साफ साफ वर्क हो सके, 52 लिखेंगे, उसके बाद, ओके बच्चो, तो इस तरह से आप जो है, यहाँ पर नम्मर्स को लिख लोगी, 52 ऐसे, फिर यहाँ पर लिखोगी, ऐसे फिर इस पेच पर लिखोगी, तो जब तक 100 तक नहीं लिखेंगे, बच्चो, आज के लिए आपको मैथमेटिक्स में बस यही वर्क करना है, 51 चे लि 20, ओके, यहाँ आपका है, ओके, सो इस ट्रेंट्स मिलते हैं कल की वीडियो में, आपको समझ में आ गया होगा, कैसे वर्क करना है, ठीके, कल फिर हम एक वर्क शीट तयार करेंगे, एक एक एक्विटी शीट बनाएंगे, ओके, तब तक लिए बाई,